मैं डॉक्टर तूशार्शा गानेकोलोईस्ट हूँ और आज सिम्स होस्पिरियर में मैं अपनी सेवा दे रहा हूँ आज मैं आपको वंदेतों के बारे में बता रहा हूँ कि वंदेतों किसको कहते हैं जब कोई कपर या जोड़ा एक साल तक कोई कांट्रसेप्रिक का यूज किये बिना बच्चे के लिए प्रवाइद न करता है और बच्चा नहीं होता है तो उसको वंदेतों कहते हैं और उसको डॉक्टर को मिलके ट्रीटमेंट लेनी चाहिए इनिशली शुरू में डॉक्टर उसको ओविलेशन स्टड़ी करता है जब बीज निकलता है वो दिन निकालता है और उसी जिन साथ में रहने के लिए बोलता है कभे कभी IUI जैसी ट्रीटमेंट पर देता है अगर उसमें भी दो-तिन साल में बच्चा नहीं हुआ तो उसको टेस्ट्यू बेबी वाफर करते हैं टेस्ट्यू बेबी का मतलब है कि हम स्त्रीविच को स्त्री के स्त्रीविच को शरी के बाहर निकाल देते हैं पुरुष के शुक्राणों को भी बाहर ले लेते हैं और दोनों का मिलन लैबोरेटरी में एक स्पेश्यल प्रकार्ने मीडिया में रखते हैं तो वो रखने के बाद दो-तिन दिन में उसमें से बच्चा बन जाता है और बना हुआ बच्चा या एंब्रियो को हम घरपाशे में वापिस रखतेते हैं और फिर बच्चा नौ महिना तक घरपाशे में बड़ा होता है यह टेस्टूब भी हम अलग-अलग कंडिशन में करते हैं जहां ट्यूब दोनो नलियां ब्लोक होती है जहां शुक्रानों बहुत कम होते हैं या बिल्कूल नहीं होते हैं या अंदाशे जन्वा से नहीं होता है या उसकी उमर पिस तहलिस साल से ज्यादा हो जाए तब अंदाशे अणविज निकालने का बंद कर देती है तो ऐसे केस में हम यंग लड़की के श्त्री बीच को दान में लेते हैं और उसका अब उसके हस्बं के वीरिये से उसको एंब्रियो टेस्टी बेवी त्वारा बनाते हैं और उसको कपल में जो स्त्री है उसके अंदर वो रख देते हैं तो पीस तारीस पचाल साल तक अपने का बच्चे को धारन कर सकती है, कभी कभी गरवाशे नहीं होता, या गरवाशे को पहले निकाला गया है, जैसे कि डिलीवरी के वग बहुत बीडी गोवा ऐसे केस में, तो ऐसे केस में हम स्वरोगसी या गरवाशे का दान ले सकते हैं, गरवाशे रेंट उपर ले सकते हैं, इस तरह टेस्ट्यू बेबी द्वारा हमारे बहुत तरह जुदी-जुदी पद्धत ही से हम बच्चे कपल को दे सकते हैं और उसको बच्चे होने का आनन दे सकते हैं, नमस्कार, थैंक्यू. व्चे मिम्खत बच्चे कपल के सकते हैं, ज हम है सकते हैं, ज सकते हैं, तरह भीने जुदका दिने सकते हैं, décidéस कर दो दो सकते हैं, और ले ज